लोकसभा चुनाव में इस बार सबसे ज्यादा सवाल चुनाव आयोग पर ही उठ रहे हैं। हाल ही में एक सर्वे सामने आया था जिसमें दावा किया गया था कि पांच साल में चुनाव आयोग की विश्वसनीयता काफी कम हुई है और अब एक बार फिर चुनाव आयोग सवालों में घिरा हुआ है। Supreme Court ने चुनाव आयोग से सवाल किया है कि लोकसभा चुनाव में हर चरण के मतदान के बाद voting के आंकड़े जल्द क्यों नहीं दिए जा रहे। चुनाव आयोग बूथ के हिसाब से दर्ज किए गए वोटों का डेटा तुरंत अपनी वेबसाइट पर चुनाव आयोग अपलोड क्यों नहीं कर पा रहा। चुनाव आयोग की इसकी वजह बतानी होगी। आखिर इस अत्यधिक देरी का कारण क्या है? Supreme Court के मुख्य न्यायाधीश ने चुनाव आयोग से सवाल किया कि जब हर मतदान अधिकारी शाम छह या सात बजे के बाद कितना मतदान हुआ उसका रिकॉर्ड जमा करता है, इसके बाद रिटर्निंग ऑफिसर के पास पूरे निर्वाचन क्षेत्र का डेटा होता है। सब कुछ voting समाप्त होने के कुछ ही घंटों बाद चुनाव आयोग के पास आ जाता है, तो फिर आप इसे अपलोड क्यों नहीं करते? चुनाव संचालन नियम 1961 के उनचास एस और नियम छप्पन सी दो में पीठासीन अधिकारी को फॉर्म सत्रह सी के भाग एक में वोटों का पूरा लेखा जोखा दर्ज करना होता है और इसी के आधार पर चुनाव आयोग को voting की संख्या की जानकारी मिलती है। CJI ने चुनाव आयोग के वकील एडवोकेट अमित शर्मा से सीधा सवाल कर दिया कि चुनाव आयोग को वेबसाइट पर फॉर्म सत्रह डालने में क्या दिक्कत है। एडवोकेट शर्मा ने कहा कि इस प्रक्रिया में समय लगता है और इसे रातों रात नहीं किया जा सकता और उसी दिन नहीं पहुंचेगा। हमें निर्वाचन क्षेत्र के हर बूथ से फॉर्म मिलता है। हर मतदान केंद्र का मतदान अधिकारी रिटर्निंग अधिकारी को फॉर्म सत्रह सी जमा करता है। इस पर CJI ने कहा कि ठीक है, ये दूसरे दिन तक पहुंचता है तो इसे अपलोड क्यों नहीं करते? CJI ने कहा कि चार चरण का मतदान हो चुका है, हम इसमें हस्तक्षेप नहीं करना चाहते, लेकिन हम अभी चुनाव के बीच में इन सभी आंकड़ों को इंटरनेट पर अपलोड करने का निर्देश दे रहे हैं। मतदान का डेटा देर से जारी करने के मामले में कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने भी सवाल उठाए थे, लेकिन इसे लेकर चुनाव आयोग ने उल्टा खड़गे पर ही सवाल खड़े कर दिए थे और कहा था कि कांग्रेस अध्यक्ष चुनाव आयोग को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अब मामला Supreme Court पहुंच गया है और जो सवाल खड़गे ने पूछे थे, अब Supreme Court ने उन सवालों का जवाब चुनाव आयोग से मांग लिया है। साफ है, चुनाव आयोग फंस गया है और इस बार वो ये कहकर बच नहीं पाएगा कि उसे बदनाम करने की कोशिश हो रही है। Supreme Court से नोटिस जारी किया गया है, इसलिए चुनाव आयोग को जवाब देना ही पड़ेगा। दरअसल चार चरणों में हुई voting के आंकड़े चुनाव आयोग की तरफ से काफी देर से जारी किए गए। पहले चरण के मामले में तो 11 दिन तक की देरी हो गई थी, जिसके बाद association for democratic reforms ADR ने Supreme Court में याचिका लगाई। एडीआर की याचिका में सवाल किए गए कि आखिर voting के चार दिन बाद आंकड़े क्यों जारी किए जा रहे हैं और इनमें इतना ज्यादा अंतर क्यों आ रहा है। CJI DY Chandrachud की अध्यक्षता वाली तीन सदस्यों की पीठ ने मामले की सुनवाई की और कहा कि हमें चुनाव आयोग को जवाब देने के लिए कुछ समय देना चाहिए। लेकिन एडीआर के वकील प्रशांत भूषण ने कहा कि इस समय चुनाव चल रहा है, ऐसे में मामले की सुनवाई जल्दी की जाए। तो कोर्ट ने चुनाव आयोग को नोटिस जारी कर जवाब मांगते हुए 24 मई को सुनवाई करने की मंजूरी दे दी है।
सुनवाई के लिए ग्रीष्मकालीन पीठ भी बना दी गई है। ये पीठ इस मामले की सुनवाई करेगी। 25 मई को छठवें चरण की voting भी होनी है और साफ है कि Supreme Court सुनवाई के दौरान जो भी निर्देश देता है उसका असर छठवें चरण के चुनावी डेटा पर दिखाई दे सकता है। दरअसल अपनी याचिका में एडीआर की तरफ से कहा गया कि लोकसभा चुनाव के पहले दो चरणों के लिए मतदान प्रतिशत का अनुमानित डेटा चुनाव आयोग ने 30 अप्रैल को प्रकाशित किया था। 19 अप्रैल को हुए पहले चरण के मतदान के 11 दिन बाद और दूसरे चरण 26 अप्रैल के मतदान के 4 दिन बाद। याचिका में आगे कहा गया कि चुनाव आयोग के 30 अप्रैल के आंकड़ों में लगभग 5 से 6 प्रतिशत बढ़त देखी गई। 19 अप्रैल को पहले चरण के मतदान के बाद चुनाव आयोग ने एक प्रेस नोट जारी किया था, जिसमें कहा था कि शाम सात बजे तक 21 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में मतदान का अनुमानित आंकड़ा 60 प्रतिशत से ज्यादा था। इसी तरह 26 अप्रैल को दूसरे चरण के बाद चुनाव आयोग ने कहा था कि मतदान साठ दशमलव नौ छह प्रतिशत था, लेकिन जब फाइनल आंकड़े जारी किए गए तो ये करीब छियासठ प्रतिशत से भी ज्यादा पर पहुंच गए। इसके साथ ही अलग-अलग निर्वाचन क्षेत्र और मतदान केंद्र के आंकड़ों को भी जारी नहीं किया गया। इन सभी बातों ने चिंताएं बढ़ा दी हैं।